सोलहवीं शताब्दी ईस्वी भारत का उत्तरी भाग मुगल सल्तनत के अधीन था, जबकि दक्कन का क्षेत्र पांच अलग अलग सल्तनतों के अधीन था। अहमदनगर का निजाम शाही, बीजापुर का आदिल शाही, गोलकुंडा का कुतुब शाही, बीदर का बारिद शाही और बेरार का इमाद शाही। और वही पश्चिमी तट पर पुर्तगालियों का नियंत्रण था। उत्तर में मुगलों और पश्चिमी तट पर पुर्तगालियों के कारण दक्कन सल्तनत को मध्य एशिया से मुस्लिम अधिकारी नहीं मिल पाते थे। इस वजह से उन्हें अपनी सेनाओं में हिंदू अधिकारियों को नियुक्त करना पड़ता था। 1577 ईस्वी में मराठा के भोसले वंश के एक ऐसे ही हिंदू अधिकारी मालोजी भोसले थे, जो अहमदनगर सल्तनत में शामिल हुए। वे जल्द ही अहमदनगर सल्तनत के प्रधानमंत्री मालिक अंबर के भरोसेमंद जनरल बन गए। मालोजी के तहत अहमदनगर सेना ने बीजापुर सल्तनत और मुगलों को हराया और इसके बदले में मालोजी को वेरुल, देहड़ी और कन्नारड के क्षेत्र दिए गए। पंद्रह में अहमदनगर के सुल्तान बहादुर निजाम शाह ने मालोजी को राजा की उपाधि दी और चाकन और शिवनेरी के किलों के साथ पुणे की जागीर भी मालोजी को दी गई। मालोजी भोसले ने घृष्णेश्वर मंदिर का पूर्ण निर्माण किया, जो भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। मालोजी और उनकी पत्नी उमाबाई के दो बेटे थे, शाहजी और शरीफ जी। शाहजी बहुत छोटे थे जब बीजापुर सल्तनत के खिलाफ लड़ाई में उनके पिता मालोजी की मृत्यु हो गई थी, इसलिए शाहजी का पालन पोषण उनके चाचा विठोजी ने किया। अपने पिता की ही तरह शाहजी भी अहमदनगर सल्तनत में शामिल हो गए और 1625 ईस्वी में सेना के कमांडर बने। 1626 ईस्वी में मालिक अंबर की मृत्यु के बाद अहमदनगर सल्तनत कमजोर हो गया था। सोलह ईस्वी में मुगलों ने अहमदनगर पर आक्रमण कर दिया और शाहजी के अधीन अहमदनगर की सेना मुगलों से हार गई। इस हार के कारण अहमदनगर दरबार में तनाव था और इस वजह से शाहजी मुगलों की ओर चले गए। 1630 ईस्वी में मुगल बादशाह शाहजहां ने उन्हें जुन्नर और संगमनेर का क्षेत्र दिया। उसी वर्ष 19 फरवरी 1630 को शिवनेरी किले में शाहजी और उनकी पत्नी जीजाबाई के यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ। उन्होंने उनका नाम शिवाजी रखा, जो बाद में छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम से जाने गए। 1632 ईस्वी में अहमदनगर के सुल्तान फतेह खान ने मुगलों के साथ दोस्ती की और बदले में मुगल बादशाह शाहजहां ने फतेह खान को वह क्षेत्र दिया जो शाहजहां ने पहले शाहजी को दिया था। इस वजह से शाहजी गुस्सा हो गए और उन्होंने मुगलों को छोड़ जाकर बीजापुर सल्तनत में शामिल हो गए। लेकिन जल्द ही अहमदनगर मुगल दोस्ती टूट गई और मुगल सेना ने अहमदनगर की राजधानी दौलताबाद पर हमला कर दिया।
1633 ईस्वी में दौलताबाद पर मुगलों ने कब्जा कर दिया। अहमदनगर ने बीजापुर से मदद मांगी और शाहजी के अधीन बीजापुर सेना ने दौलताबाद में मुगलों पर हमला करके अहमदनगर की मदद की। लेकिन 1634 ईस्वी में परिंदा की लड़ाई में मुगल सेना ने बीजापुर की सेना को हरा दिया और शाहजी को उत्तरी महाराष्ट्र छोड़ना पड़ा। 1636 ईस्वी तक अहमदनगर सल्तनत समाप्त हो चुकी थी और उत्तरी महाराष्ट्र पर मुगलों का अधिकार हो गया था। मुगलों के डर से बीजापुर सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह ने मुगलों के साथ दोस्ती की। मुगल चाहते थे कि शाहजी मुगलों से दूर रहे और इसलिए बीजापुर के सुल्तान ने शाहजी को बीजापुर के दक्षिण क्षेत्र पर भेज दिया। पुणे की जागीर शाहजी के पुत्र शिवाजी को दी गई, जो उस समय बहुत ही छोटे थे। शिवाजी की देखरेख दादोजी कोंडेव ने की। दादोजी कोंडेव ने शिवाजी को सैन्य और प्रशासनिक कौशल सिखाया और उनकी माता जीजाबाई ने हिंदवी स्वराज का सपना दिखाया। इसी बीच दक्षिण में शाहजी ने मैसूर के राज्य को हराया और 1638 में बेंगलुरु पर कब्जा कर लिया। 1642 तक शाहजी ने बीजापुर सेना के लिए आज के दक्षिण कर्नाटक में कई क्षेत्रों को जीता। इसी बीच 1640 ईस्वी में जीजाबाई ने शिवाजी का विवाह पुणे में साईबाई से तय कर दिया। चूंकि शाहजी विवाह के लिए नहीं आ सके, शिवाजी अपनी मां और पत्नी के साथ 1642 में बेंगलुरु गए। वह शाहजी ने शिवाजी और साईबाई के लिए एक भव्य विवाह समारोह की व्यवस्था की। शाहजी की यही सोच थी कि शिवाजी भी आगे जाकर बीजापुर की सेना में एक बड़े सेनापति बनेंगे, लेकिन उन्हें क्या पता था कि नियति कुछ और ही सोच रही थी। शिवाजी एक अलग स्वतंत्र राज्य बनाने पर काम कर रहे थे। शिवाजी ने मावली नामक स्थानीय किसानों की एक छोटी सेना बनाई। उन्होंने बीजापुर सल्तनत से कई किलों पर कब्जा कर लिया। पंद्रह वर्ष की आयु तक शिवाजी ने तोरना, कोंडाना और चकन के किलों पर कब्जा कर लिया। 1647 ईस्वी में शिवाजी ने कल्याण के शासक मुल्ला अहमद को हराया और कल्याण और भिवंडी के किलों पर कब्जा कर लिया और फिर उन्होंने रायगढ़ के किले पर कब्जा किया, जो आगे जाकर उनकी राजधानी बनी। शिवाजी के बढ़ते कदम ने बीजापुर सल्तनत को हिला दिया था और इस वजह से शिवाजी के पिता शाहजी को गिरफ्तार कर लिया गया। इसलिए शिवाजी कुछ वर्षों तक शांत रहे और अपनी सेना बढ़ाने पर काम करने लगे। उनके घुड़सवार सेना की कमान नेताजी पलकर ने संभाली और पैदल सेना की कमान यशाजी कंक ने। शाहजी के रिहा होने के बाद शिवाजी ने बीजापुर सल्तनत पर अपने हमले फिर से शुरू कर दिए और सोलह तक उनके नियंत्रण में 40 किले आ गए थे। इसी वर्ष 14 मई को शिवाजी और उनकी पत्नी साईबाई के घर शिवाजी के बड़े पुत्र संभाजी का जन्म हुआ।
सोलह ईस्वी में बीजापुर की बड़ी साहिबा ने अफजल खान को शिवाजी को पकड़ने और मारने के लिए भेजा। बीजापुर की सेना ने कई हिंदू मंदिरों को नष्ट कर दिया और कई नागरिकों को मार दिया। शिवाजी प्रतापगढ़ किले में गए। कुछ महीनों के बाद शिवाजी और अफजल खान व्यक्तिगत रूप से एक दूसरे से मिलने के लिए तैयार हो गए, लेकिन शिवाजी से मिलने के बाद अफजल खान ने शिवाजी को मारने की योजना बनाई। वे दोनों 10 नवंबर सोलह को एक दूसरे से मिले। जब अफजल खान ने शिवाजी को कसकर पकड़ा तो उन्होंने शिवाजी पर चाकू से हमला कर दिया, लेकिन शिवाजी इसके लिए पहले से ही तैयार थे क्योंकि वे लोहे का कवच पहने हुए थे। अफजल खान का चाकू शिवाजी के कवच को भेद नहीं सकी। जवाब में शिवाजी ने वाघनखा से अफजल खान का पेट ही चीर डाला, जो उन्होंने अपने हाथों में छिपाया हुआ था। अफजल खान मारा गया और उसके बाद प्रतापगढ़ की लड़ाई में मराठा सेना ने बीजापुर सेना को हरा दिया, जो मराठा सेना से पांच गुना बड़ी थी। एक महीने बाद शिवाजी ने पन्हाला किले पर कब्जा कर लिया। बीजापुर सल्तनत ने शिवाजी पर हमला करने के लिए रुस्तम जमान के अधीन एक और बड़ी सेना भेजी, लेकिन फिर से बीजापुर की सेना जो मराठा सेना से बड़ी थी उसकी हार हुई। बीजापुर की बड़ी साहिबा ने सिद्दी जौहर को शिवाजी पर हमला करने के लिए भेजा, जो पन्हाला किले में थे। बीजापुर सेना ने पन्हाला किले को घेर लिया और शिवाजी किले के अंदर फंस गए। बीजापुर की सेना ने कई महीनों तक किले पर बमबारी की, लेकिन शिवाजी ने धैर्य रखा और भागने की योजना बनाई। 13 जुलाई 1660 की रात को शिवाजी और मराठा सैनिक पन्हाला किले से निकले। लगभग दस हजार की बीजापुर सेना मराठाओं के पीछे थी। बाजी प्रभु देशपांडे के अधीन लगभग 600 मराठाओं ने वापस रहने और बीजापुर की सेना से लड़ने का फैसला किया। यह तय हुआ कि शिवाजी जब तक विशालगढ़ किले पर नहीं पहुंचते तब तक मराठा सेना लड़ती रहेगी। 600 मराठाओं ने घोड़खिंड में 10,000 बीजापुर सैनिकों का मुकाबला किया और शिवाजी के विशालगढ़ किले में पहुंचने तक बीजापुर की सेना को आगे बढ़ने ही नहीं दिया। बाजी प्रभु देशपांडे और लगभग 300 मराठे मारे गए, लेकिन बीजापुर की सेना के लगभग 5000 सैनिक मारे गए। बाजी प्रभु देशपांडे को मराठा और भारतीय इतिहास के सबसे महान योद्धाओं में से एक माना जाता है। बाजी प्रभु देशपांडे और यहाँ मरने वाले मराठाओं के सम्मान में घोड़खिंड का नाम बदलकर पावनखिंड रखा गया। बाद में एक और बड़ी सेना जुटाने में असमर्थ बीजापुर की बड़ी साहिबा ने नए मुगल बादशाह औरंगजेब से मदद मांगी। औरंगजेब ने शिवाजी पर आक्रमण करने के लिए शाइस्ता खान के अधीन लगभग डेढ़ लाख की एक बड़ी सेना भेजी। चाकन की लड़ाई में मराठाओं की हार हुई और मुगलों ने पुणे पर कब्जा कर लिया। यहां तक कि शाइस्ता खान ने शिवाजी के घर लाल महल पर भी कब्जा कर लिया था।
5 अप्रैल सोलह की रात को शिवाजी अपने 400 सैनिकों के साथ वेश बदलकर लाल महल में दाखिल हुए। शिवाजी ने शाइस्ता खान पर एक जबरदस्त आक्रमण किया। शाइस्ता खान खिड़की से कूदकर अपनी जान बचाने में तो सफल रहा, लेकिन शिवाजी की तलवार की वार से उसकी तीन उंगलियां कट गई। शिवाजी ने तब जनवरी 1664 में सूरत पर हमला किया, जो मुगलों के सबसे धनी शहरों में से एक था। मराठा सेना ने मुगलों के बहुत से खजाने पर कब्जा कर लिया। औरंगजेब ने इसके बाद शिवाजी पर हमला करने के लिए मिर्जा राजा जय सिंह के अधीन एक बड़ी सेना भेजी। मार्च 1665 में मुगल सेना ने मराठाओं पर हमला कर दिया, जो पुरंदर किले में थे। शिवाजी के सेनापति मुरार बाजी ने अकेले ही सैकड़ों मुगल सैनिकों का सामना किया, लेकिन बाद में वे लड़ाई में मारे गए। शिवाजी समझ गए कि वह इस लड़ाई को नहीं जीत सकते और उन्होंने राजा जयसिंह के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। उन्होंने राजा जयसिंह के साथ पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए और उन्हें अपने तेईस किले मुगलों को देने पड़े। पुरंदर का किला, कोंढाना का किला, लोहागढ़ का किला और ऐसे बहुत सारे किले जो शिवाजी के लिए महत्वपूर्ण थे, वो मुगलों को सौंप दिए गए। 1666 में शिवाजी और उनके नौ वर्षीय बेटे संभाजी को आगरा में मुगल दरबार में बुलाया गया। 12 मई 1666 को शिवाजी और संभाजी औरंगजेब के सामने पेश हुए। मुगल दरबार में एक बड़ी भीड़ के सामने औरंगजेब द्वारा शिवाजी को अपमानित किया गया और उन्हें और संभाजी को नजरबंद कर दिया गया। लेकिन 17 अगस्त 1666 को शिवाजी और उनके पुत्र संभाजी आगरा से भागने में सफल रहे और वे पुणे पहुंच गए। इसके बाद शिवाजी ने बीजापुर सल्तनत के खिलाफ अपनी लड़ाई फिर से शुरू की और अगले चार वर्षों में शिवाजी ने बीजापुर सल्तनत के कई हिस्सों पर अपना कब्जा कर लिया। 24 फरवरी 1670 को शिवाजी की दूसरी पत्नी सोयराबाई से शिवाजी के दूसरे बेटे राजा राम का जन्म हुआ। 1670 ईस्वी तक शिवाजी के अधीन दक्कन में एक बड़ा क्षेत्र आ गया। शिवाजी के इस तेजी से बढ़ते कदम को देखकर औरंगजेब ने शिवाजी को हराने के लिए बड़ी सेनाएं भेजी। कोंढाना का किला शिवाजी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण था, जो मुगलों के अधीन था। 4 फरवरी 1670 ईस्वी की रात को तानाजी मालुसरे के नेतृत्व में लगभग 500 मराठा सैनिक किले की दीवारों पर चढ़ गए। एक भीषण युद्ध हुआ और मराठाओं की जीत हुई, लेकिन इस लड़ाई में तानाजी मालुसरे की मृत्यु हो गई। जब शिवाजी को कोंढाना की जीत और तानाजी की मृत्यु की खबर मिली तो उन्होंने यह कहा, गढ़ आला पनसिंह गेला, मतलब किले पर तो कब्जा कर लिया गया, लेकिन हमने शेर को खो दिया। तानाजी मालुसरे की स्मृति में कोंढाना के किले का नाम बदलकर सिंहगढ़ कर दिया गया।
फरवरी 1672 में प्रतापराव गुर्जर के नेतृत्व में मराठा सेना ने सलहेर की लड़ाई में मुगल सेना को बहुत बुरी तरह से हरा दिया। यह पहली लड़ाई थी जिसमें मराठाओं के खिलाफ एक खुले मैदान की लड़ाई में मुगलों की हार हुई। मराठाओं ने सलहेर और मुल्हेर के किले पर कब्जा कर लिया। कुछ महीनों के बाद संभाजी के अधीन मराठाओं ने विक्रमगढ़ की लड़ाई में मुगलों को हरा दिया। यह पहला युद्ध था जहां शिवाजी के बड़े पुत्र संभाजी ने मराठा सेना की कमान संभाली। वह केवल पंद्रह वर्ष के थे। अगले दो वर्षों में औरंगजेब ने दाऊद खान और महाबत खान जैसे बड़े मुगल जनरलों के अधीन कई सेनाएं भेजी, लेकिन हर बार मुगलों की हार हुई। 1674 तक दक्कन के एक बड़े क्षेत्र पर शिवाजी का नियंत्रण हो गया था और अब समय आ गया था कि उन्हें मराठाओं के सम्राट के रूप में उनकी ताजपोशी हो। 6 जून 1674 को हिंदू वैदिक परंपराओं के अनुसार पंडित गगा भट्ट ने शिवाजी का राज्य अभिषेक किया। मराठा साम्राज्य की स्थापना हुई और शिवाजी को छत्रपति शिवाजी महाराज के रूप में सम्मानित किया गया और यह मराठा साम्राज्य के एक लंबे गौरवशाली युग की शुरुआत थी। 6 जून 1674 भारतीय उपमहाद्वीप में एक नया स्वाधीन हिंदू साम्राज्य अस्तित्व में आया। छत्रपति शिवाजी महाराज ने मराठा साम्राज्य की नींव रखी और वे इसके पहले सम्राट बने। छत्रपति शिवाजी महाराज ने मुगल सल्तनत की ताकत को सीधी चुनौती दी। शिवाजी महाराज ने कई लड़ाइयों में बीजापुर सल्तनत और मुगल सल्तनत को हराया और उनके कई क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया था। 1677 ईस्वी में शिवाजी महाराज ने गोलकोंडा सल्तनत से कई तोपें हासिल की। गोलकोंडा के तोपों की मदद से शिवाजी महाराज ने बीजापुर सल्तनत के दक्षिणी क्षेत्रों और वेलोर और जिंजी के किलों पर कब्जा कर लेते हैं। अपने शासन के दौरान शिवाजी महाराज ने अष्टप्रधान नामक आठ मंत्रियों की एक परिषद की स्थापना की। यह आठ मंत्री शिवाजी को राजनीतिक और प्रशासनिक मामलों में सलाह देते थे। यह आठ मंत्री थे पेशवा या प्रधानमंत्री, जिनका कार्य सामान्य प्रशासन था, अमात्य या वित्त मंत्री, जिनका काम वित्तीय खातों को बनाए रखना था, मंत्री, जिनका काम अदालती खातों को बनाए रखना था, सुमंत या विदेश सचिव, जिनका कार्य मराठा साम्राज्य के अन्य राज्यों से रिश्ते संबंधित मामले थे, सचिव, जिनका काम छत्रपति के पत्राचार का प्रबंध करना था, पंडित राव, जिनका काम धार्मिक मामलों में था, न्यायाधीश, जिनका कार्य नागरिक और सैन्य न्याय पर था, सर सेनापति, जो सेना से संबंधित मामलों में काम करते थे। शिवाजी महाराज ने मराठी और संस्कृत को बढ़ावा दिया। मराठी को दरबारी भाषा बनाया गया और वही शिवाजी महाराज की शाही मुहर संस्कृत में थी।
शिवाजी महाराज धार्मिक रूप से भी बहुत सहिष्णु थे। मराठा सेना के कई सैनिक और शिवाजी महाराज के कुछ निजी अंगरक्षक तक मुसलमान थे। मुस्लिम नागरिक स्वतंत्र रूप से बिना किसी समस्या के अपने धर्म का भी पालन करते थे। शिवाजी महाराज ने मराठा नौसेना का विकास किया। मराठा नौसेना अपने शिखर के समय इसके पास 400 युद्धपोत थे। मराठा नौसेना को आज के आधुनिक भारतीय नौसेना की आधारशिला माना जाता है और छत्रपति शिवाजी महाराज को भारतीय नौसेना के संस्थापक के रूप में श्रेय दिया जाता है। शिवाजी महाराज को अपने साम्राज्य की तटों की सुरक्षा और यूरोपीय शक्तियों के खतरे का महत्व जानते थे। मराठा नौसेना ने समुद्र तट की रक्षा की और शिवाजी महाराज ने सिंधुदुर्ग में पहला समुद्री किला बनाया, जो मराठा नौसेना का मुख्यालय बना। शिवाजी महाराज जानते थे कि खुले मैदान की लड़ाई में एक बड़ी मुगल सेना को हराना मुश्किल था, इसलिए उन्होंने गमीमी कावा नामक एक प्रभावी छापामार युद्ध की तकनीक विकसित की और इस छापामार युद्ध में मराठा सेना बहुत ही ज्यादा कुशल थी। शिवाजी महाराज को स्थानीय इलाके का बहुत ज्ञान था और वे दुश्मन को कठिन पहाड़ियों और जंगलों में घुसने में मजबूर कर देते थे। एक बार जब ये दुश्मन इन पहाड़ियों और जंगलों में घुसते थे, फिर मराठा घुड़सवार दुश्मन पर टूट पड़ते। दुश्मन के पास बचने का कोई रास्ता नहीं होता और पूरी दुश्मन सेना तेज मराठा घुड़सवार के सामने मार दी जाती। छह साल के शासन के बाद तीन अप्रैल 1680 को छत्रपति शिवाजी महाराज का 50 वर्ष की आयु में निधन हो जाता है। उनकी मृत्यु के बाद उनके बड़े बेटे संभाजी और शिवाजी महाराज की दूसरी पत्नी सोयराबाई के बीच कुछ महीनों तक सिंहासन के लिए संघर्ष हुआ। सोयराबाई अपने बेटे राजाराम को छत्रपति बनाना चाहती थी, लेकिन अंततः संभाजी महाराज मराठा साम्राज्य के दूसरे छत्रपति बने और 16 जनवरी 1681 को उनका राज्याभिषेक हुआ। छत्रपति संभाजी महाराज ने 15 वर्ष की आयु में ही अपनी सैन्य प्रतिभा का कौशल दिखा दिया था, जब उनके नेतृत्व में मराठा सेना ने 1672 ईस्वी में विक्रमगढ़ की लड़ाई में एक बड़े मुगल सेना को हराया था। छत्रपति शिवाजी महाराज की मृत्यु के बाद मुगल बादशाह औरंगजेब ने मुगल सेना की पूरी ताकत को दक्कन में लाने और मराठों को पूरी तरह से नष्ट करने का फैसला किया, लेकिन उसे यह पता नहीं था कि उसका यह फैसला उल्टा पड़ेगा और यह मुगल सल्तनत का विनाश लाएगा। सम्राट बनने के बाद छत्रपति संभाजी महाराज ने बुरहानपुर पर आक्रमण करने का फैसला किया। संभाजी महाराज और सर सेनापति हंबीराव मोहिते ने बुरहानपुर में मुगल सेना को कमजोर करने की योजना बनाई। 31 जनवरी 1681 को एक छोटी मराठा सेना ने सूरत पर आक्रमण किया। इस वजह से बुरहानपुर में आधी मुगल सेना सूरत चली गई। इस प्रकार संभाजी महाराज और हंबीराव मोहिते के नेतृत्व में मराठा सेना ने बुरहानपुर पर हमला किया और मुगलों को वहां से खदेड़ दिया। मराठा सेना उसके बाद फिर रायगढ़ के लिए रवाना हुई।
हमले की खबर सुनकर मुगल सूबेदार बहादुर खान ने रायगढ़ के रास्ते में मराठा सेना पर हमला करने का फैसला किया, लेकिन संभाजी महाराज ने आसानी से बहादुर खान को बेवकूफ बनाया और पूरी मराठा सेना बिना किसी नुकसान के रायगढ़ पहुंच गई। इसके बाद औरंगजेब ने पूरे मुगल दरबार को आगरा से औरंगाबाद लाने का फैसला किया। उसने पूरे दक्कन और दक्षिण भारत को पूरी तरह से जीतने का फैसला किया। लेकिन इसी बीच मराठों और पुर्तगाली के बीच संबंध तनावपूर्ण हो रहे थे। संभाजी महाराज ने पुर्तगाली क्षेत्रों के साथ मराठा सीमा पर कई किले बनवाए। पोंडा का किला जो गोवा की राजधानी के पास था, वह कई मराठा सैनिकों को भेजा गया। इससे पुर्तगालियों में हड़कंप मच गया। पुर्तगालियों ने सोलह के अंत में मराठों पर हमला किया, लेकिन मराठा सेना ने पुर्तगालियों को हराया और गोवा में प्रवेश किया और कई किलों और कस्बों पर भी कब्जा कर लिया। पुर्तगालियों को केरल के पुर्तगाली किले से मदद मिली और कई सैनिक गोवा पहुंचे। संभाजी महाराज का मुख्य ध्यान मुगल थे और वो दो मोर्चों पर युद्ध नहीं लड़ना चाहते थे। वो पुर्तगालियों से शत्रुता समाप्त करना चाहते थे और अंततः 4 फरवरी सोलह को शांति संधि पर हस्ताक्षर किए गए। संभाजी महाराज ने गोवा में कब्जा किए गए सभी क्षेत्रों को पुर्तगालियों को वापस कर दिया और पुर्तगालियों ने फिर कभी मराठों को चुनौती देने की हिम्मत नहीं की। अब संभाजी महाराज ने एक बार फिर अपना ध्यान मुगलों की ओर लगाया। सोलह ईस्वी में औरंगजेब ने उत्तर और दक्षिण दोनों दिशाओं से रायगढ़ पर आक्रमण करने का निश्चय किया, लेकिन एक बार फिर मुगलों को मराठाओं ने बुरी तरह से हरा दिया। मराठों को हराने में नाकाम रहने पर औरंगजेब ने बीजापुर और गोलकोंडा सल्तनत पर आक्रमण करने का फैसला किया, क्योंकि ये दोनों सल्तनतें मराठाओं के सहयोगी थे। मुगलों ने सोलह में बीजापुर और फिर सोलह में गोलकोंडा सल्तनत पर विजय प्राप्त की। अब औरंगजेब ने फिर अपना ध्यान मराठाओं की ओर लगाया। एक विशाल मुगल सेना को रायगढ़ पर आक्रमण करने के लिए भेजा गया। दिसंबर सोलह में वाई की लड़ाई में मराठा सेना ने मुगलों को हरा दिया, लेकिन दुर्भाग्य से इस लड़ाई में मराठाओं के सर सेनापति हम्बीराव मोहिते की मृत्यु हो गई। वाई की लड़ाई के बाद मराठों पर एक और हमला करने के लिए मुगल सेना बहुत ही ज्यादा कमजोर थी और इसके पास एक बड़ी सेना नहीं थी। इसलिए औरंगजेब ने संभाजी महाराज के कुछ रिश्तेदारों और करीबी दोस्तों को रिश्वत दी। औरंगजेब इसमें सफल रहा क्योंकि संभाजी महाराज को उनके ही एक करीबी रिश्तेदार ने धोखा दे दिया। एक फरवरी सोलह को संभाजी महाराज अपने खास मित्र कवि कलश और 25 मराठा सैनिकों के साथ संगमेश्वर में थे। मुगलों के एक जनरल मुकर्रब खान को यह खबर मिली और फिर उसने संभाजी महाराज पर हमला कर दिया। उन 25 मराठा सैनिकों ने बहादुरी से लड़ाई लड़ी, लेकिन अंत में ये सभी मारे गए। संभाजी महाराज और कवि कलश को बंदी बनाकर बहादुरगढ़ ले जाया गया। उन दोनों को भारी यातनाएं दी गई और 11 मार्च सोलह को तुलापुर में उनको दर्दनाक तरीके से मार दिया गया।
संभाजी महाराज की मृत्यु के बाद अब औरंगजेब ने सोचा कि उसको अब मराठों को पूरी तरह से समाप्त करने में आसानी होगी, लेकिन संभाजी महाराज की भयानक और दर्दनाक मृत्यु ने मराठों को एक नए जोश से भर दिया और मुगलों को हराने के लिए और भी ज्यादा प्रेरित किया। संभाजी महाराज के छोटे भाई राजा राम मराठा साम्राज्य के अगले छत्रपति बने। इसी बीच मुगलों ने रायगढ़ पर कब्जा कर लिया था। संभाजी महाराज की पत्नी येसुबाई और उनके बेटे शाहू को मुगलों ने बंदी बना लिया। शाहू सिर्फ सात वर्ष के थे जब उन्हें बंदी बनाया गया। उनको औरंगजेब ने कई वर्षों तक बंदी बनाकर रखा। छत्रपति राजाराम ने मराठा राजधानी को वर्तमान तमिलनाडु के जिंजी में स्थापित किया और वही मराठा सेनापति संताजी घोरपड़े और धनाजी जाधव के अधीन मराठा सेना ने मुगलों के खिलाफ छापामार युद्ध जारी रखा। सन 1680 छत्रपति शिवाजी महाराज के स्वर्गवास के बाद मुगल बादशाह औरंगजेब ने सोचा कि अब मराठों का अंत हो जाएगा, लेकिन यह उसकी बहुत ही गलत सोच थी, क्योंकि नियति को कुछ और ही मंजूर था। अब एक नए गौरवशाली स्वतंत्र हिंदू साम्राज्य का हिंदुस्तान में अपने खोए हुए क्षेत्रों को पुनः प्राप्त करने और पूरे हिंदुस्तान में हिंदू स्वराज स्थापित करने का समय आ गया था। छत्रपति शिवाजी महाराज के पुत्र संभाजी महाराज छत्रपति बनने के बाद उन्होंने अपने आप को स्वराज्य रक्षक साबित किया और मराठा साम्राज्य का विस्तार किया। उनका भय मुगलों पर ऐसा था कि मुगल कभी भी संभाजी महाराज से खुले युद्ध में नहीं जीत पाए। लेकिन छत्रपति संभाजी महाराज का शासन केवल नौ वर्षों तक ही चला, जब 11 मार्च सोलह को संभाजी महाराज को मुगलों ने धोखे से पकड़कर उन्हें मार डाला। मुगलों ने फिर मराठाओं की राजधानी रायगढ़ पर कब्जा कर लिया और संभाजी महाराज की पत्नी येसुबाई और उनके सात वर्षीय बेटे शाहू को बंधक बना लिया गया। संभाजी महाराज के भाई राजा राम मराठा साम्राज्य के अगले छत्रपति बने। वे महाराष्ट्र से निकलकर वे दक्षिण भारत की ओर गए और उन्होंने आज के तमिलनाडु के जिंजी में मराठाओं की नई राजधानी की स्थापना की। इसी बीच मराठा सरदार संताजी घोरपड़े और धनाजी जाधव के नेतृत्व में मराठा सेना ने मुगलों के खिलाफ छापामार युद्ध जारी रखा। मराठा फिर से मुगलों से कई किले वापस लेने में सफल रहे। संताजी घोरपड़े और धनाजी जाधव ने मुगलों के बीच ऐसा डर पैदा कर दिया था कि कई किले तो बिना लड़ाई के ही जीत लिए गए। इस पर गुस्सा होकर मुगल बादशाह औरंगजेब ने अपने सेनापति जुल्फिकार अली खान को जिंजी किले पर हमला करने के लिए भेजा। सितंबर 1690 को मुगल सेना ने जिंजी किले पर हमला कर दिया। मुगलों ने किले को घेर लिया और किले पर बमबारी शुरू कर दी।
लेकिन मराठा पीछे नहीं हटे, वे बहादुरी से लड़ते रहे और लगातार मुगल हमलों का सामना करते रहे। यह घेराबंदी कई वर्षों तक चलता रहा। मराठा इतने लंबे समय तक इस घेराबंदी का सामना करने में सफल रहे क्योंकि उनके पास एक बहुत प्रभावी नौसेना थी, जिसे छत्रपति शिवाजी महाराज ने बनाया था। मराठा नौसेना सूरत से जिंजी किले तक रसद, सामग्री और हथियार बिना किसी परेशानी के ले आती थी। लेकिन सोलह ईस्वी में राजाराम महाराज ने जिंजी किले से निकलने का फैसला किया और वे बाद में सफलतापूर्वक विशालगढ़ किले में पहुंच गए। बिना छत्रपति राजाराम महाराज के मराठा सेना जिंजी किले में कमजोर हो गई और जनवरी सोलह तक जिंजी किले पर मुगलों का कब्जा हो गया। छत्रपति राजाराम महाराज ने मराठाओं की नई राजधानी सतारा में स्थापित की। राजाराम महाराज ने अपने शासनकाल में अपने मंत्रिमंडल में पंत प्रतिनिधि का एक नए पद की स्थापना की, जिसके पास मराठा साम्राज्य के सभी मंत्रालयों का अधिकार था। दो साल बाद तीन मार्च सत्रह सौ ईस्वी को छत्रपति राजाराम महाराज की बीमारी के कारण उनकी मृत्यु हो जाती है। राजाराम महाराज की पत्नी ताराबाई ने अपने बेटे शिवाजी द्वितीय को मराठा साम्राज्य का अगला छत्रपति घोषित किया, लेकिन वो केवल चार वर्ष के थे। इसलिए महारानी ताराबाई ने अपने बेटे की ओर से शासन किया और मुगलों के खिलाफ युद्ध जारी रखा। महारानी ताराबाई घुड़सवारी और सैन्य रणनीति में कुशल थी और वे युद्ध में मराठा सेना का नेतृत्व भी करती थी। उनके कमान के तहत मराठा सेना ने कई लड़ाइयों में मुगलों को हराया और एक एक करके मुगलों के क्षेत्र पर मराठाओं का कब्जा हो गया। मुगल अपने क्षेत्रों की रक्षा नहीं कर पा रहे थे क्योंकि मुगल बादशाह औरंगजेब ने मराठाओं के खिलाफ इस युद्ध में मुगलों की सारी शक्ति और धन संपत्ति का उपयोग कर लिया था। 1705 के अंत तक मराठाओं ने गुजरात, मालवा और मध्य भारत पर कब्जा कर लिया और मुगल सेना वापस उत्तर भारत की ओर भाग रहे थे। संभाजी महाराज के शासनकाल के दौरान 1680 में शुरू हुआ यह मुगल और मराठाओं का युद्ध समाप्त हो रहा था। मुगलों ने अपनी सारी शक्ति, धन संपत्ति और खजाना खत्म कर दिया था, जबकि मराठा साम्राज्य अपने क्षेत्रों का विस्तार कर रहा था। 1707 ईस्वी में मुगल बादशाह औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। चूंकि मुगल साम्राज्य अब कमजोर था, अगले मुगल बादशाह बहादुर शाह ने मुगलों और मराठों के बीच शांति बनाए रखने के लिए संभाजी महाराज के पुत्र शाहू को रिहा कर दिया था। शाहू सात वर्ष के थे जब उन्हें पकड़कर बंदी बना लिया गया सोलह में, लेकिन अब वो 25 वर्ष के हो चुके थे और अब वे छत्रपति संभाजी महाराज के उत्तराधिकारी के रूप में मराठा साम्राज्य की गद्दी वापस लेने के लिए सतारा लौट आए थे। लेकिन महारानी ताराबाई अपने पुत्र शिवाजी द्वितीय को छत्रपति बनाना चाहती थी, इसलिए शाहू और महारानी ताराबाई के गुटों के बीच आंतरिक संघर्ष हुआ। लेकिन मराठा दरबार के उच्च अधिकारियों ने बाद में शाहू का समर्थन किया और अंत में शाहू मराठा साम्राज्य के अगले छत्रपति बन गए।
महारानी ताराबाई कोल्हापुर गई, जहां उन्होंने एक अलग दरबार की स्थापना की और उन्होंने अपने बेटे शिवाजी द्वितीय को कोल्हापुर का राजा बनाया और यहाँ से कोल्हापुर वंश की स्थापना होती है। छत्रपति शाहू महाराज को अभी भी कुछ प्रतिरोध का सामना करना पड़ रहा था, जो महारानी ताराबाई के प्रति वफादार थे। उनमें से एक कान्होजी आंग्रे थे, जो मराठा नौसेना के प्रमुख थे। छत्रपति शाहू महाराज ने अपने पेशवा यानी प्रधानमंत्री बहिरोजी पिंगले को भेजा, लेकिन बहिरोजी पिंगले कान्होजी आंग्रे से हार जाते हैं। इसलिए शाहू महाराज को कान्होजी से लड़ने के लिए एक अन्य उच्च अधिकारी बालाजी विश्वनाथ को भेजना पड़ा। लेकिन लड़ने के बजाय बालाजी विश्वनाथ ने कान्होजी आंग्रे से बातचीत की। उन्होंने कान्होजी आंग्रे को मुगल साम्राज्य को नष्ट करने के लिए शाहू महाराज के साथ जुड़ने के लिए आग्रह किया। कान्होजी आंग्रे सहमत हो गए और उन्होंने शाहू महाराज के प्रति अपनी वफादारी की प्रतिज्ञा की। इसके बाद कान्होजी आंग्रे और बालाजी विश्वनाथ ने मिलकर जंजीरा के सिद्दियों पर हमला किया। कान्होजी आंग्रे मराठा नौसेना के इतिहास के सबसे श्रेष्ठ नौसेना प्रमुख थे। उनके अधीन मराठा नौसेना ने कोंकण तट के अधिकांश भाग्य पर कब्जा कर लिया था। बालाजी विश्वनाथ की सफलता से खुश होकर शाहू महाराज ने 16 नवंबर 1713 को बालाजी विश्वनाथ को मराठा साम्राज्य का पेशवा नियुक्त किया। इसके बाद शाहू महाराज ने एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया। बालाजी विश्वनाथ के सैन्य और प्रशासनिक कौशल को देखकर शाहू महाराज ने एक शासक की सभी शक्तियों को पेशवा बालाजी के हाथों में दे दी और इसलिए अब से मराठा साम्राज्य के छत्रपति केवल एक औपचारिक शासक बन गए और सभी राजनीतिक शक्तियां पेशवा के हाथों में थी। इस समय मुगलों के बादशाह थे फर्रुख सियार। फर्रुख सियार ने मराठाओं से दक्कन को वापस लेने के लिए अपने जनरल सैयद हुसैन अली खान को भेजा, लेकिन मुगल सेना मराठा सेना के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर थी। वे आसानी से मराठा सेना से हार गई। हुसैन अली खान ने मराठों के साथ शांति बनाने की मांग की। जुलाई 1718 में बालाजी विश्वनाथ ने हुसैन अली खान के साथ एक संधि पर बातचीत की और मांग की कि मुगल मराठों को चौथ यानी टैक्स देना शुरू करे। मुगल बादशाह फर्रुख सियार ने इस संधि को मानने से इनकार कर दिया और हुसैन अली खान को मार डालने का आदेश दिया। लेकिन सितंबर 1718 में पेशवा बालाजी विश्वनाथ और एक मजबूत मराठा सेना की मदद से हुसैन अली खान दिल्ली पहुंचे। मुगल सेना का मराठा सेना से कोई मुकाबला ही नहीं था और मराठा सेना आसानी से जीत गई। फर्रुख सियार को अंधा कर दिया गया और उन्हें बंदी बना लिया गया।
एक कठपुतली शासक रफ़ीउल दर्जात को फरवरी 1619 में मुगल सिंहासन पर बिठाया गया। रफ़ीउल दर्जात ने मराठों के साथ वही शांति संधि पर हस्ताक्षर कर दिए और एक समय की महान मुगल साम्राज्य अब मराठाओं के अधीन एक कठपुतली राज्य बनकर रह गई। मुगल अपने कुल आमदनी का एक चौथाई हिस्सा चौथ के रूप में मराठों को देने लग गई और उसके साथ ही उनकी सुरक्षा के लिए अतिरिक्त दस प्रतिशत भी देने लग गई। मराठा साम्राज्य के पेशवा के रूप में सात वर्षों तक शासन करने के बाद 12 अप्रैल 1720 को बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो गई। उनके दो पुत्र थे, बाजीराव और चीमाजी अप्पा। उनकी मृत्यु के बाद उनके बड़े बेटे बाजीराव मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने और आगे जाकर बाजीराव के नेतृत्व में मराठा साम्राज्य भारतीय उपमहाद्वीप की सबसे शक्तिशाली साम्राज्य बन जाता है। 18वीं शताब्दी की शुरुआत तक मराठा साम्राज्य भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे शक्तिशाली साम्राज्य बनने की कगार पर था। 1707 ईस्वी में मुगल बादशाह औरंगजेब की मृत्यु हो गई और उसके मृत्यु के बाद मुगल सल्तनत टूटने लगा। विभिन्न मुगल प्रांतों के गवर्नर या नवाब अपने प्रांतों के स्वतंत्र शासक बन गए। इसी बीच छत्रपति शाहू महाराज के अधीन मराठा साम्राज्य का विस्तार हो रहा था। 1713 ईस्वी में शाहू महाराज ने एक शासक की सभी शक्तियां अपने प्रधानमंत्री या पेशवा बालाजी विश्वनाथ के हाथों में दे दी। अब मराठा साम्राज्य के छत्रपति केवल नाम मात्र के शासक थे और सारी शक्ति पेशवा बालाजी विश्वनाथ के हाथों में थी। लेकिन इसके आगे बढ़ने से पहले हम पेशवा के पद का इतिहास देखेंगे। पेशवा का पद यानी मराठा साम्राज्य का प्रधानमंत्री, इसकी स्थापना छत्रपति शिवाजी महाराज ने की थी और यह शिवाजी महाराज के अष्ट प्रधानों में सबसे उच्च पद था। शिवाजी महाराज द्वारा नियुक्त प्रथम पेशवा मोरोपंत त्रिंबक पिंगले थे। वो शिवाजी महाराज के सबसे करीबी साथियों में से एक थे जिन्होंने मराठा सेना के निर्माण में मदद की थी। मोरोपंत पिंगले ने किलों की सुरक्षा के लिए रणनीति बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। शिवाजी महाराज के निधन के बाद मोरोपंत पिंगले ने छत्रपति संभाजी महाराज के अधीन पेशवा के रूप में कार्य किया। सोलह में मोरोपंत पिंगले की मृत्यु हो गई और उनके बेटे नीलकंठ पिंगले अगले पेशवा बने। लेकिन सोलह में जब संभाजी महाराज पर मुगलों ने घात लगाकर हमला किया था, तब नीलकंठ पिंगले ने संभाजी महाराज की रक्षा करते हुए और मुगलों से लड़ते हुए अपनी जान दे दी। नीलकंठ पिंगले की मृत्यु के बाद रामचंद्र पंत, जो मराठा साम्राज्य के अमात्य या वित्त मंत्री थे, वे अगले पेशवा बने।
वह आगे जाकर मराठा साम्राज्य के सबसे महान मंत्रियों में से एक होंगे। वह शुरुआत में मराठा साम्राज्य के अमात्य या वित्त मंत्री के रूप में शिवाजी महाराज के अष्टप्रधान का हिस्सा थे। रामचंद्र पंत ने अपने पूरे जीवन काल में पांच छत्रपतियों के अधीन सेवा की। उन्होंने शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज, राजाराम महाराज, कोल्हापुर के राजा शिवाजी द्वितीय और संभाजी द्वितीय के अधीन कार्य किया। सोलह ईस्वी में संभाजी महाराज की मृत्यु के बाद मराठा राजधानी रायगढ़ पर मुगलों ने हमला कर दिया। रामचंद्र पंत ने राजाराम महाराज को रायगढ़ से भागने में मदद की और उन्हें आज के तमिलनाडु के जिंजी जाकर वहां नई मराठा राजधानी स्थापित करने को कहा। उसके बाद रामचंद्र पंत ने मुगलों के खिलाफ जवाबी हमले में संताजी घोरपड़े और धनाजी जाधव की मदद की। 1700 ईस्वी में राजाराम महाराज की मृत्यु के बाद रामचंद्र पंत ने महारानी ताराबाई के अधीन काम किया। महारानी ताराबाई राजाराम महाराज की पत्नी थी और राजाराम महाराज की मृत्यु के बाद वह मराठा साम्राज्य की कार्यवाहक रानी बनी और अपने बेटे शिवाजी द्वितीय की ओर से शासन कर रही थी। रामचंद्र पंत ने कई लड़ाइयों में महारानी ताराबाई को मुगलों को हराने में मदद करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसके कारण अंततः मराठा साम्राज्य का गुजरात और मध्य भारत में विस्तार हुआ। 1707 ईस्वी में मुगल बादशाह औरंगजेब की मृत्यु के बाद 25 वर्षीय शाहू को मुगल कैद से रिहा कर दिया गया और वह छत्रपति संभाजी महाराज के पुत्र और मराठा साम्राज्य के अगले छत्रपति के रूप में अपने सिंहासन को पुनः प्राप्त करने के लिए सतारा लौट आए। लेकिन महारानी ताराबाई अपने बेटे शिवाजी द्वितीय को अगला छत्रपति बनाना चाहती थी, लेकिन अधिकांश मराठा दरबार के उच्च सरदारों ने शाहू का समर्थन किया और शाहू मराठा साम्राज्य के अगले छत्रपति बन गए। रामचंद्र पंत ने महारानी ताराबाई का समर्थन किया और 1708 ईस्वी में उनके साथ कोल्हापुर चले गए, जहां ताराबाई के बेटे शिवाजी द्वितीय को कोल्हापुर का राजा बनाया गया। रामचंद्र पंत ने शिवाजी द्वितीय और बाद में संभाजी द्वितीय के अधीन कोल्हापुर के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। रामचंद्र पंत ने अजनपत्र लिखा, जो मराठा साम्राज्य के नागरिक और सैन्य प्रशासन पर एक पुस्तक है। 1716 ईस्वी में रामचंद्र पंत की मृत्यु हो गई। इसी बीच सतारा में जब 1708 में रामचंद्र पंत कोल्हापुर चले गए थे, छत्रपति शाहू महाराज ने बहिरोजी पिंगले को मराठा साम्राज्य का अगला पेशवा बनाया। लेकिन महारानी ताराबाई के समर्थक कान्होजी आंग्रे के खिलाफ हार के बाद बहिरोजी पिंगले को शाहू महाराज ने बर्खास्त कर दिया और एक अन्य उच्च मंत्री बालाजी विश्वनाथ को अगला पेशवा नियुक्त किया। बालाजी विश्वनाथ कान्होजी आंग्रे को शाहू महाराज के प्रति निष्ठा की शपथ दिलाने में सफल रहे। और यह हम उस समय पर लौटते हैं जब शाहू महाराज ने मराठा साम्राज्य की सभी शक्तियां पेशवा बालाजी विश्वनाथ के हाथों में दे दी थी। बालाजी विश्वनाथ कई लड़ाइयों में मुगलों के खिलाफ सफल रहे और उन्होंने मुगल बादशाह से मराठों को चौथ चुकाने को कहा।
12 अप्रैल 1720 ईस्वी को बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु के बाद उनके बड़े पुत्र बाजीराव, जो केवल 20 वर्ष के थे, वो मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने। बाजीराव में छोटे उम्र से ही सेना के प्रति जुनून था और वे अपने पिता के साथ कई सैन्य अभियानों में भी जाया करते थे। पेशवा बनने के बाद बाजीराव ने तुरंत दिल्ली पर आक्रमण की रणनीति बनाने पर काम करना चालू कर दिया। मुगल सल्तनत कमजोर था और टूट रहा था। पहले से ही उसके कई गवर्नर या नवाब विद्रोह कर स्वतंत्र हो गए थे और अब 1724 ईस्वी में दक्कन के गवर्नर निजामुल मुल्क आसिफ जाह ने भी मुगलों से आज़ादी की घोषणा कर दी और अपने राज्य हैदराबाद के स्वतंत्र शासक बन गया। मुगल साम्राज्य के भीतर इस दरार को देखकर बाजीराव इस स्थिति का लाभ उठाना चाहते थे। हैदराबाद के निजाम आसफ जाह ने मराठों को चौथ देना बंद कर दिया और मराठा क्षेत्रों पर हमला करने के लिए एक सेना भी भेज दी। लेकिन बाजीराव निजाम से एक कदम आगे थे। उन्होंने निजाम की सेना को अपने पीछे लगाने में मजबूर कर दिया और बाजीराव ने निजाम की सेना को चकमा देते हुए निजाम के क्षेत्र में घुस गए, जहां मराठा सेना ने निजाम के कई स्थानों को नष्ट कर दिया। अंततः बाजीराव ने 25 फरवरी 1728 को पालखेड़ के पास निजाम की सेना को घेर लिया। निजाम की सेना की एक बड़ी हार हुई और आसफ जाह ने पेशवा बाजीराव के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। निजाम मराठा साम्राज्य को चौथ देने पर मजबूर हो गया और उसने वादा भी किया, जब मराठा सेना दिल्ली पर आक्रमण करेगी तब वो चुपचाप दक्कन में ही रहेंगे। पालखेड़ की जीत पेशवा बाजीराव की बुद्धिमत्ता और उनके अधीन मराठा सेना की तीव्र गति को दर्शाया। दिसंबर 1728 में एक मुगल कमांडर मोहम्मद खान बंगश ने महाराजा छत्रसाल के राज्य बुंदेलखंड पर आक्रमण कर दिया। महाराजा छत्रसाल ने पेशवा बाजीराव से मदद मांगी और मार्च सत्रह ईस्वी को पेशवा बाजीराव ने तेजी से बुंदेलखंड की ओर प्रस्थान किया। मराठा सेना ने मुगलों को भनक भी नहीं लगने दी और उन पर अचानक हमला करते हुए उन्हें चारों तरफ से घेर लिया। मुगलों की हार हुई और मोहम्मद बंगश को एक अपमानजनक संधि पर हस्ताक्षर करना पड़ा। इस जीत के बाद महाराजा छत्रसाल ने अपने राज्य का एक तिहाई हिस्सा पेशवा बाजीराव को दे दिया। 1728 ईस्वी में बाजीराव ने पुणे को पेशवा की राजधानी बनाया और शनिवार वाड़ा का निर्माण 1730 में शुरू हुआ। शनिवार वाड़ा 1732 में पूरा हुआ और यह पेशवा दरबार का केंद्र बना। 12 नवंबर 1736 ईस्वी को पेशवा बाजीराव ने पचास हजार घुड़सवार सेना के साथ पुणे से दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला ने मराठों पर आक्रमण करने के लिए अपने सेनापति सादत अली खान को भेजा।
मराठा सेना को दो भागों में विभाजित किया गया, एक हिस्सा पेशवा बाजीराव के अधीन और दूसरा हिस्सा मल्हार राव होलकर के अधीन। मल्हार राव होलकर के नेतृत्व में मराठा सेना ने यमुना नदी पार कर ली और उधर मुगल क्षेत्र को नष्ट कर दिया। लेकिन जल्द ही उन पर सादत अली खान के नेतृत्व में मुगलों ने हमला कर दिया और मराठा सेना की हार हुई। मल्हार राव होलकर वहां से भाग निकले और शीघ्र ही ग्वालियर में पेशवा बाजीराव से मिल गए। पेशवा बाजीराव के नेतृत्व में मराठा सेना ने अब एक अलग मार्ग का इस्तेमाल किया और मुगल सेना को आगाह किए बगैर दिल्ली पहुंच गए। 28 मार्च 1737 को मराठा सेना ने मुगलों को बुरी तरह से हरा दिया। दिल्ली पर बाजीराव का आक्रमण इतना साहस के साथ हुआ कि मुगल उनकी चाल का अंदाजा ही नहीं लगा पाए। इस अपमानजनक हार के बाद मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला ने हैदराबाद के निज़ाम आसिफ जाह से मदद की गुहार लगाई। हालांकि निज़ाम ने पहले मुगलों से लड़ाई की थी और बाजीराव से वादा भी किया था कि वह दोबारा मराठों पर हमला नहीं करेगा, लेकिन उसने अपना वादा तोड़कर मुगलों की मदद करने का फैसला किया। निज़ाम ने अपनी सेना भेजी और संयुक्त मुगल और निज़ाम की सेना 24 दिसंबर 1737 को भोपाल में मराठा से भिड़ गई। लेकिन यहाँ भी संयुक्त मुगल और निज़ाम की ताकत काम नहीं आई और पेशवा बाजीराव के नेतृत्व में मराठा सेना फिर से विजयी रही। अब संपूर्ण मालवा क्षेत्र मराठा साम्राज्य के अधीन आ गया। इसी बीच जब पेशवा बाजीराव मुगलों और निज़ाम को अपमानित करने में व्यस्त थे, तब उनके छोटे भाई चीमाजी अप्पा पुर्तगालियों पर हमला करने की रणनीति बना रहे थे। चीमाजी अप्पा भी एक शानदार सैन्य रणनीतिकार थे। पुर्तगालियों का कोंकण तट के कुछ क्षेत्रों पर नियंत्रण था। उनमें से एक जगह थी वसई, जो आज के मुंबई के पास है। वसई में पुर्तगालियों का एक मजबूत किला था और इस किले में कई भारतीय गुलाम थे जिनके साथ बहुत ही बुरा व्यवहार किया जाता था। इसलिए चीमाजी अप्पा ने वसई पर हमला करने का फैसला किया। 17 फरवरी सत्रह को चीमाजी अप्पा के नेतृत्व में मराठा सेना ने वसई किले पर हमला कर दिया। किला भारी रूप से सुरक्षित था और यह मराठा हमले का सामना कर सकता था, लेकिन लगभग तीन महीने की घेराबंदी के बाद तीन मई सत्रह को किले की दीवार टूट गई और मराठा सैनिक किले में प्रवेश कर गए। 5 मई सत्रह को पुर्तगालियों ने आत्मसमर्पण कर दिया। इसी बीच पेशवा बाजीराव का स्वास्थ्य बिगड़ने लगा। लगातार लड़ाइयाँ और सैन्य अभियानों के कारण उनका शरीर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया था और 28 अप्रैल 1740 ईस्वी को रावेरखेड़ी में तेज बुखार के कारण बाजीराव की मृत्यु हो गई। उनका अंतिम संस्कार नर्मदा नदी के तट पर किया गया। पेशवा बाजीराव केवल उनतालीस वर्ष के थे। बाजीराव ने अपने जीवन काल में 40 लड़ाइयाँ लड़ी और एक भी लड़ाई नहीं हारी।
उनकी मृत्यु के बाद उनके पुत्र बालाजी बाजीराव मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने। बालाजी बाजीराव के शासन के दौरान मराठा साम्राज्य अपना अधिकतम विस्तार करेगा और साथ ही उनके शासन के दौरान ही मराठा दरबार के सबसे उच्च सरदार अपने अपने प्रांतों के स्वतंत्र शासक बनेंगे। मराठा साम्राज्य अब एक केंद्रीकृत साम्राज्य नहीं होगा, बल्कि यह कई राज्यों का एक संघ होगा। 1713 ईस्वी शाहू महाराज मराठा साम्राज्य के छत्रपति थे। उन्होंने साम्राज्य की सभी राजनीतिक शक्तियां अपने प्रधानमंत्री या पेशवा बालाजी विश्वनाथ को दे दी और छत्रपति अब केवल एक औपचारिक शासक थे और मराठा साम्राज्य की सभी शक्तियां पेशवा बालाजी विश्वनाथ के हाथों में थी। बालाजी विश्वनाथ ने मुगलों को हराया और इसके बाद मुगलों को मराठा साम्राज्य को चौथ देना पड़ा। 1720 ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो गई और उनकी मृत्यु के बाद उनके बड़े बेटे बाजीराव मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने। बाजीराव 1740 ईस्वी में अपनी मृत्यु तक 20 वर्षों तक पेशवा रहे और उनके शासनकाल के दौरान मराठा साम्राज्य ने मुगल, हैदराबाद के निज़ाम और पुर्तगालियों को हराया। मुगल साम्राज्य पूरी तरह से कमज़ोर हो गया और मुगल बादशाह का शासन केवल दिल्ली तक ही सीमित था। श्रीमंत पेशवा बाजीराव ने अपने जीवन काल में 40 लड़ाइयाँ लड़ी और एक भी लड़ाई नहीं हारी। पेशवा बाजीराव की मृत्यु 28 अप्रैल 1740 को हो गई। उनकी पत्नी काशीबाई से उनके दो बेटे थे, बालाजी बाजीराव और रघुनाथ राव। उनके सबसे बड़े बेटे बालाजी राव 1740 में 19 साल की छोटी उम्र में मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने। अपने शासनकाल के शुरुआती वर्षों के दौरान पेशवा बालाजी राव को राघोजी भोसले का विरोध का सामना करना पड़ा। राघोजी भोसले एक शक्तिशाली मराठा सरदार थे। उन्हें छत्रपति शाहू महाराज ने उत्तरी दक्कन की भूमि दी थी और यहीं से राघोजी भोसले ने 1739 में नागपुर राज्य की स्थापना की। उन्होंने बंगाल के नवाब को हराया और उड़ीसा और दक्षिण बंगाल के कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लिया। इसके बाद बंगाल के नवाब अलीवर्दी खान को मराठों को चौथ देना पड़ा। हालांकि राघोजी भोसले कभी भी पेशवा बालाजी राव को पसंद नहीं करते थे और यहाँ तक कि उनके पेशवा सिंहासन पर बैठने का भी विरोध करते थे, लेकिन उन्होंने कभी भी पेशवा बालाजी राव के सैन्य अभियानों में हस्तक्षेप नहीं किया और केवल अपने नागपुर राज्य के विस्तार पर ही काम किया।
इस समय मुगल सल्तनत पूरी तरह से कमज़ोर था और उसके पास किसी भी विदेशी आक्रमण को हराने की शक्ति नहीं थी। इसका लाभ उठाते हुए ईरान के शाह नादिर शाह ने 1739 में हिंदुस्तान पर आक्रमण कर दिया। 24 फरवरी 1739 को करनाल की लड़ाई में नादिर शाह की सेना ने मुगल सेना को हरा दिया। मुगल सेना का सफाया हो गया और लड़ाई के बाद ईरानी सैनिकों ने दिल्ली के लोगों पर कत्लेआम किया और दिल्ली में काफ़ी लूटमार मचाई। नादिर शाह ने मुगलों का सारा खजाना ले लिया। ईरान वापस जाते समय उसने ढेर सारे खजाने, तख्ते ताउस और कोहिनूर हीरे के साथ कई लोगों को बंदी बना लिया। आने वाले वर्षों में अफगानिस्तान के बादशाह अहमद शाह अब्दाली ने हिंदुस्तान पर आक्रमण किया। अहमद शाह अब्दाली ने 1747 और 1757 के बीच पहले ही हिंदुस्तान पर चार बार आक्रमण कर चुका था। उसके आक्रमणों के दौरान कई अफगान सैनिक आज के उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में बस गए। उनके सरदार अली मोहम्मद खान ने रोहिलखंड राज्य की स्थापना की। पेशवा बालाजी राव इस बार अफगानों को रोकना चाहते थे और उन्होंने अपने भाई रघुनाथ राव को एक बड़ी सेना के साथ उत्तर भारत भेजा। 1757 में एक मुगल कमांडर और रोहिलाओं के सरदार नजीबुद्दौला ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और मुगल बादशाह आलमगीर द्वितीय को बंदी बना लिया। 11 अगस्त 1757 को रघुनाथ राव और मल्हार राव होलकर के नेतृत्व में मराठा सेना ने दिल्ली की लड़ाई में नजीबुद्दौला को हरा दिया। मराठों ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और आलमगीर को मुगल सिंहासन पर वापस बिठा दिया। लेकिन अब मुगल बादशाह मराठों के अधीन बस केवल एक कठपुतली शासक था और उसका शासन केवल दिल्ली की दीवारों के भीतर ही सीमित था। रघुनाथ राव और मल्हार राव होलकर के नेतृत्व में मराठा सेना अब पश्चिम की ओर बढ़ी। आज के पाकिस्तान के क्षेत्रों पर अहमद शाह अब्दाली के बेटे तैमूर शाह दुर्रानी का शासन था। मराठों ने तैमूर शाह दुर्रानी को हरा दिया और 20 अप्रैल 1758 को लाहौर पर कब्जा कर लिया। फिर 28 अप्रैल को अटॉक पर कब्जा कर लिया गया और 8 मई 1758 ईस्वी को पेशावर पर भी कब्जा कर लिया गया। मराठों को जस्सा सिंह आलूवालिया और बाबा आला सिंह के नेतृत्व वाली सिख मिसलों से भी मदद मिली। अब मराठा साम्राज्य पश्चिम में पेशावर से लेकर पूर्व में उड़ीसा और उत्तर में दिल्ली से लेकर दक्षिण में तमिलनाडु तक एक बहुत बड़ा साम्राज्य था।
रोहिला सरदार नजीबुद्दौला ने मराठों से बदला लेने के लिए उसने अहमद शाह अब्दाली से एक बार फिर हिंदुस्तान पर आक्रमण करने और मराठों को हराने का अनुरोध किया। अहमद शाह अब्दाली भी पेशावर और अटक की हार का बदला लेना चाहता था, इसलिए उसने एक बड़ी सेना खड़ी की और दिल्ली की ओर कूच किया। इसी बीच रघुनाथ राव और मल्हार राव होलकर पेशवा बालाजी राव से मिलने के लिए पुणे लौट आए। अहमद शाह अब्दाली को रोकने के लिए पेशावर, अटक और लाहौर में छोटी मराठा सेना तैनात की गई, लेकिन अब्दाली ने इन छोटी मराठा सेनाओं को हरा दिया और उसने पेशावर और लाहौर पर दोबारा कब्जा कर लिया और हिंदुस्तान में घुस गया। इसी बीच नजीबुद्दौला ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला को अहमद शाह अब्दाली से जुड़ने के लिए मना लिया। अब्दाली के आक्रमण की खबर पुणे तक पहुंच गई और पेशवा बालाजी राव ने एक बड़ी सेना खड़ी की। रघुनाथ राव सेना की कमान अपने हाथों में लेना चाहते थे, लेकिन पेशवा बालाजी राव ने सेना की कमान अपने चाचाजाद भाई सदाशिव राव भाऊ को दे दी। सदाशिव राव भाऊ के नेतृत्व में मराठा सेना अहमद शाह अब्दाली की सेना का सामना करने के लिए पुणे से उत्तर भारत की ओर रवाना हुई। इस मराठा सेना में पेशवा बालाजी राव के सबसे बड़े पुत्र विश्वास राव और उच्च मराठा सरदार मल्हार राव होलकर, महादजी सिंधिया, जानकोजी सिंधिया थे। इस मराठा सेना में सैनिकों के अलावा कई सामान्य लोग भी थे जो उत्तर भारत के पवित्र स्थलों के दर्शन करना चाहते थे। उस दौरान यमुना नदी में बाढ़ आ गई थी और उसे पार करना असंभव था। मराठा सेना और अफगान सेना यमुना नदी के कारण अलग थी और दोनों एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे। बीच बीच में छोटी छोटी लड़ाइयाँ होती रहती थी और कुंजपुरा में अफगान सेना की एक बहुत बड़ी हार हुई। लेकिन समय मराठों के खिलाफ था। उनके पास भोजन और राशन खत्म हो रहा था। उन्होंने आसपास के राज्यों से मदद मांगी, लेकिन उन्हें पर्याप्त राशन नहीं मिल पाया। अफगान सेना यमुना नदी को पार करने में सक्षम थी और उन्होंने मराठा सेना को दरकिनार कर दिया। अब मराठों का पुणे जाने का मार्ग अफगानों ने रोक दिया और मराठा सेना के पास अब अफगानों से लड़ने के अलावा और कोई विकल्प ही नहीं था। 14 जनवरी 1761 को मराठाओं और अफगानों के बीच पानीपत की भूमि पर लड़ाई हुई। अधिकांश लड़ाई में मराठा सेना हावी रही और जीत की कगार पर थी, लेकिन उनके पास पर्याप्त बारूद की कमी थी और कई दिनों तक पर्याप्त भोजन न मिलने के कारण उनके सैनिक जल्दी थक गए। यह बात समझकर अहमद शाह अब्दाली ने अपनी बची हुई सेना का भरपूर इस्तेमाल किया और एक जोरदार हमला किया और दिन के अंत तक मराठा सेना हार गई। यह हार मराठा साम्राज्य के इतिहास की सबसे विनाशकारी हार मानी जाती है। अफगानों ने हजारों कैदियों को पकड़ लिया और उन्हें बेरहमी से मार दिया। मराठा सेना के साथ आए हजारों सामान्य लोगों को बंदी बनाकर काबुल ले जाया गया।
युद्ध में लगभग सभी उच्च मराठा सरदार मारे गए। सदाशिवराव भाऊ, पेशवा बालाजीराव के पुत्र विश्वासराव, जानकोजी सिंधिया, तुकोजीराव सिंधिया और शमशेर बहादुर। इस लड़ाई में इन सभी की मृत्यु हो गई। मराठा सरदारों में से एक महाजी सिंधिया अपनी जान से बच गए और वो भागने में सफल रहे और सफलतापूर्वक दक्कन में मराठा क्षेत्र में पहुंच गए। महाजी सिंधिया ही थे जो आगे जाकर मराठा साम्राज्य का ध्वज फिर से उत्तर भारत में फहराएंगे। पुणे में पेशवा बालाजी राव को पानीपत में विनाशकारी हार की खबर मिली। इस खबर को सुनकर वो कई दिनों तक बुरी तरह से सदमे में रहे और उनका स्वास्थ्य बिगड़ने लगा। कुछ दिनों बाद 23 जून 1761 को उनकी मृत्यु हो गई। पेशवा बालाजी राव के तीन पुत्र थे। उनके सबसे बड़े पुत्र विश्वास राव की पहले से ही पानीपत की लड़ाई में मृत्यु हो चुकी थी, इसलिए उनके अगले बेटे माधव राव मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने। माधवराव की उम्र केवल 16 वर्ष की थी। उनके काका रघुनाथ राव अगले पेशवा बनना चाहते थे, इसलिए अब पेशवा दरबार में माधवराव और रघुनाथ राव के बीच तनाव पैदा होने लगा। रघुनाथ राव ने अपनी सेना खड़ी की और हैदराबाद निजाम से मदद मांगी। 12 नवंबर 1762 को रघुनाथ राव ने आलेगांव में माधवराव की सेना पर हमला कर दिया। पेशवा माधवराव हार गए, लेकिन निजाम ने रघुनाथ राव को धोखा दिया और मराठा क्षेत्रों को लूटना शुरू कर दिया। रघुनाथ राव पेशवा माधवराव के विरुद्ध अपनी जीत का लाभ नहीं उठा सके और भाग निकले। पेशवा माधवराव ने एक नई सेना खड़ी की और 10 अगस्त 1763 को निजाम की सेना पर हमला किया और उन्हें हरा दिया। उसके अगले ही साल 1764 में मराठों ने हैदर अली के नेतृत्व में मैसूर की सेना को हरा दिया और धारवाड़ किले पर कब्जा कर लिया गया। तीन साल बाद 1767 में पेशवा माधवराव ने एक बार फिर मैसूर की सेना को हरा दिया। हैदर अली के नेतृत्व में मैसूर सेना की सिरा और मधुगिरी की लड़ाई में हार हुई। जब मराठों ने मधुगिरी किले पर कब्जा कर लिया तो रानी वीरम्मा जी और उनके बेटे को बचाया गया, जिन्हें मधुगिरी किले में बंदी बनाकर रखा गया था। रानी वीरम्मा जी केलाड़ी नायक साम्राज्य की अंतिम शासक थी। अपने शासनकाल के दौरान पेशवा माधवराव ने पेशवा दरबार के कुछ उच्च सरदारों को अपने अपने प्रांतों में स्वतंत्र रूप से शासन करने की शक्ति दी। मल्हारराव होलकर इंदौर राज्य पर शासन करने लगे। महाजी सिंधिया ने ग्वालियर राज्य पर, दामाजी राव गायकवाड़ बड़ौदा राज्य पर और ऐसे अन्य उच्च मराठा सरदारों को अपने अपने प्रांतों के स्वतंत्र रूप से शासन करने का मौका मिला। रघुनाथ राव ने एक बार फिर एक सेना खड़ी की और 10 जून 1768 को पेशवा माधवराव पर हमला कर दिया, लेकिन रघुनाथ राव एक बार फिर हार गए और इस बार उन्हें पकड़ लिया गया। पेशवा माधवराव ने उन्हें शनिवार वाड़ा में नजरबंद रख दिया।
अब पेशवा माधवराव उत्तर भारत पर दोबारा कब्जा करना चाहते थे, जो 1761 में पानीपत की लड़ाई के बाद खो गया था। उन्होंने महाजी सिंधिया के नेतृत्व में एक बड़ी सेना भेजी। दिल्ली रोहिलाओं के सरदार जबीता खान के अधीन था और मुगल बादशाह शाह आलम कैद में थे। नवंबर 1771 को मराठा सेना ने रोहिलाओं को हराया और दिल्ली पर कब्जा कर लिया। शाह आलम को मराठों के संरक्षण में मुगल सिंहासन पर फिर से बिठाया गया। मराठों ने करीब 10 वर्ष बाद एक बार फिर उत्तर भारत पर कब्जा कर लिया। इसी बीच 1772 में पेशवा माधवराव बहुत बीमार पड़ गए और 18 नवंबर 1772 को 27 वर्ष की छोटी उम्र में उनकी मृत्यु हो गई। यह मराठा साम्राज्य के लिए एक बहुत बड़ा झटका था और ऐसा कहा जाता है कि 1761 में पानीपत में हुई विनाशकारी हार से भी ज्यादा बड़ी क्षति पेशवा माधवराव की मृत्यु मराठों के लिए थी। उनकी मृत्यु के बाद पेशवा दरबार में आंतरिक राजनीति और तनाव बढ़ गया और भारतीय उपमहाद्वीप में अंग्रेजों के रूप में एक नया खतरा पैदा हो गया। 14 जनवरी 1761 पानीपत की भूमि पर मराठों की अफगानों के खिलाफ एक विनाशकारी हार हुई और इस हार के बाद मराठों का उत्तर भारत पर नियंत्रण खो गया। मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा माधवराव एक कुशल शासक साबित हुए और उनके शासन के दौरान मराठा साम्राज्य उत्तर भारत पर फिर से कब्जा करने में सक्षम हुआ। उनके कुछ उच्च सरदारों, विशेषकर महाजी सिंधिया ने अफगानों और रोहिलाओं को हराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और 1771 तक एक बार फिर मराठों ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया। इस समय तक मराठा एक एकीकृत साम्राज्य न होकर पांच मुख्य राज्य का एक संघ था। पुणे में केंद्रीय शक्ति पेशवा के अधीन थी, ग्वालियर राज्य सिंधिया राजवंश के अधीन था, इंदौर राज्य होलकर राजवंश के अधीन था, नागपुर राज्य भोंसले राजवंश के अधीन था और बड़ौदा राज्य गायकवाड़ राजवंश के अधीन था। यह राज्य आधे स्वतंत्र थे और अपनी खुद की सेना रखते थे, लेकिन पुणे में बैठे पेशवा को मराठा साम्राज्य का सर्वोच्च प्रमुख मानते थे और यह सब सरदार पेशवा को राजस्व देते थे। 18 नवंबर 1772 को पेशवा माधवराव की लंबी बीमारी के कारण मृत्यु हो गई। वह केवल 27 वर्ष के थे। उनका 11 साल का शासनकाल मराठा साम्राज्य के गौरवशाली इतिहास का एक मुख्य भाग है। उनकी अचानक मृत्यु मराठों के लिए सबसे विनाशकारी क्षण माना जाता है। यहाँ तक कि पानीपत की हार भी इतना नुकसानदायक नहीं था जितना पेशवा माधवराव की मृत्यु थी, क्योंकि अब उनके मृत्यु के बाद पेशवा दरबार में आंतरिक संघर्ष और राजनीति बढ़ गई थी।
माधवराव की कोई संतान नहीं था, इसलिए उनके छोटे भाई नारायण राव, जो केवल सत्रह वर्ष के थे, वो अगले पेशवा बने। वो मंत्री सखाराम बापू और नाना फडणवीस की देखरेख में थे। पेशवा नारायण राव के चाचा रघुनाथ राव माधवराव की मृत्यु के बाद अगले पेशवा बनना चाहते थे, लेकिन उनमें पेशवा दरबार के फैसले का विरोध करने का साहस नहीं था, जिसने नारायण राव को अगला पेशवा बनाया। इसलिए रघुनाथ राव को मजबूरी में नारायण राव को पेशवा मानना पड़ा। इस समय के दौरान ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में अपना पैर जमा रही थी। उन्होंने हाल ही में 1757 में बंगाल के नवाब को हराया और बंगाल पर कब्जा कर लिया। फिर 1760 में फ्रांस को हराया और दक्षिण भारत में मजबूत पकड़ बना ली। अब अंग्रेजों के लिए हिंदुस्तान पर शासन करने की राह में केवल मैसूर और मराठा ही रह गए थे। चूंकि पेशवा नारायण राव बहुत ही छोटे थे और पेशवा दरबार में आंतरिक राजनीति थी, इसलिए अंग्रेजों को मराठों पर हमला करने का एक मौका मिला। उन्होंने विजयदुर्ग किले पर नौसैनिक हमला किया, लेकिन बदले में मराठा ब्रिटिश बमबारी का सामना करने में सक्षम थे और किले की रक्षा की। इसी बीच चूंकि रघुनाथ राव पेशवा बनना चाहते थे, उनके और उनकी पत्नी आनंदीबाई के मन में नारायण राव के प्रति अत्यधिक ईर्ष्या और नफरत बढ़ गई थी और अंततः 30 अगस्त 1773 को इन दोनों ने अपने अंगरक्षकों के द्वारा पेशवा नारायण राव की हत्या करवा दी। इसके बाद रघुनाथ राव अगले पेशवा बन गए। लेकिन कुछ दिन बाद ही नारायण राव की विधवा पत्नी ने एक बेटे को जन्म दिया। उस छोटे बच्चे का नाम सवाई माधवराव रखा गया। तो सवाई माधवराव पेशवा सिंहासन के कानूनी उत्तराधिकारी थे और ना कि रघुनाथ राव। नाना फडणवीस, जिन्हें भारतीय इतिहास के सबसे महान मंत्री और राजनेता में से एक माना जाता है, उन्होंने पेशवा दरबार के बारह उच्च अधिकारियों की एक परिषद का गठन किया और उन्होंने दरबार में यह साबित कर दिया कि पेशवा नारायण राव की हत्या के पीछे रघुनाथ राव और उनकी पत्नी आनंदीबाई का हाथ है। इसलिए रघुनाथ राव के पास पेशवा सिंहासन छोड़ने के अलावा कोई और विकल्प ही नहीं था और सवाई माधवराव, जो कि सिर्फ 40 दिन के थे, उनको पेशवा बनाया गया। सवाई माधवराव की ओर से नाना फडणवीस ने साम्राज्य को संभाला। इसी बीच इंदौर में मल्हार राव होलकर की मृत्यु 20 मई 1766 को ही हो गई थी। उनके बेटे खांडेराव होलकर की मृत्यु पहले ही 1754 में हो चुकी थी, इसलिए मल्हार राव के पोते मालेराव होलकर 1766 में इंदौर राज्य के अगले शासक बने। लेकिन एक साल बाद ही उनकी भी मृत्यु हो गई और अब इंदौर राज्य में कोई और उत्तराधिकारी नहीं था।
इसलिए अंततः मल्हार राव होलकर की पुत्रवधू अहिल्याबाई होलकर इंदौर राज्य की शासक बनी और वह भारतीय इतिहास की सबसे प्रभावशाली और शक्तिशाली महिलाओं में से एक है। तुकोजी राव होलकर, जो मल्हार राव होलकर के मुंह बोले पुत्र थे, वो इंदौर सेना के सेनापति बने। अहिल्याबाई के राज्य के बाहर और भीतर कई शत्रु थे, क्योंकि महिला होने के कारण उन्हें एक कमजोर शासक माना जाता था, लेकिन वह उन्हें हराने में सफल रही और अपनी शक्ति बरकरार रखी। अहिल्याबाई ने पूरे भारत में कई गौरवशाली मंदिर बनवाए। काशी विश्वनाथ का मंदिर और मथुरा, अयोध्या, हरिद्वार, बद्रीनाथ में कई मंदिर उनके द्वारा बनवाए गए थे। 13 अगस्त 1795 को अहिल्याबाई होलकर की मृत्यु हो गई और तुकोजी राव होलकर इंदौर राज्य के शासक बने। इसी बीच पुणे में जब रघुनाथ राव को पेशवा की गद्दी छोड़नी पड़ी तो वो सूरत भाग गए और मार्च 1775 में अंग्रेजों के साथ एक संधि की। ब्रिटिश सेना कुछ जमीनों के बदले में रघुनाथ राव को पेशवा बनने में मदद करने के लिए सहमत हो गए और यह प्रथम एंग्लो मराठा युद्ध की शुरुआत थी। अंग्रेजों ने पुणे की ओर एक सेना भेजी, लेकिन मई 1775 में मराठा सेना ने उसे आसानी से हरा दिया। अंग्रेजों ने नाना फडणवीस के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए। अंग्रेजों ने सवाई माधवराव को पेशवा के रूप में स्वीकार कर लिया और बदले में नाना फडणवीस ने भरोसा दिया कि वह फ्रांसीसियों से मित्रता नहीं करेंगे। लेकिन नाना फडणवीस ने बाद में फ्रांसीसियों से गठबंधन कर लिया और इससे अंग्रेजों को बहुत परेशानी हुई। 12 जनवरी 1779 को वडगांव में ब्रिटिश सेना और मराठा सेना भिड़ गई। महादजी सिंधिया और तुकोजी राव होलकर के नेतृत्व में मराठा सेना ने अंग्रेजों को हरा दिया। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स ने एक बड़ी सेना भेजी, लेकिन 1781 में भोरघाट के पास इस पूरी ब्रिटिश सेना को महादजी सिंधिया के अधीन मराठा सेना ने पूरी तरह से नष्ट कर दिया। 17 मई 1782 को अंग्रेजों ने महादजी सिंधिया के साथ एक शांति संधि पर हस्ताक्षर किए और प्रथम एंग्लो मराठा युद्ध में मराठों की जीत हुई। अंग्रेजों ने सवाई माधवराव को मराठा साम्राज्य के पेशवा के रूप में स्वीकार कर लिया और उन्होंने रघुनाथ राव की और मदद नहीं की। रघुनाथ राव एक छोटे से गांव में संन्यास लिया और 11 दिसंबर 1783 को उनकी मृत्यु हो गई।
मराठा मैसूर के खिलाफ लड़ाई में अंग्रेजों की मदद करने के लिए सहमत हो गए। अंग्रेज 1767 से ही मैसूर के साथ युद्ध में थे। हैदर अली के नेतृत्व में मैसूर ने शुरुआत में अंग्रेजों को कई लड़ाइयों में हराया था और अब हैदर अली के बाद उसका बेटा टीपू सुल्तान एक बड़ा खतरा साबित हुआ। महादजी सिंधिया ने पहले नाना फडणवीस से अंग्रेजों की मदद न करने बल्कि टीपू सुल्तान की मदद करने का अनुरोध किया था, क्योंकि महादजी सिंधिया को एहसास था कि असली खतरा अंग्रेज थे, मैसूर नहीं। लेकिन उनके अनुरोध को नजरअंदाज कर दिया गया। मराठा भी 1759 से मैसूर के साथ युद्ध में था, इसलिए अब अंग्रेजों ने मराठा, हैदराबाद के निज़ाम और त्रावनकोर की मदद से 1799 में मैसूर सेना को हरा दिया और टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई। इसके बाद मैसूर राज्य ब्रिटिश संरक्षण में एक रियासत बन गया। लेकिन अब इसके बाद नाना फडणवीस को अंग्रेजों के असली इरादे समझ आ गए और उन्हें एहसास हुआ कि अब मराठा अंग्रेजों का अगला निशाना थे। अब महादजी सिंधिया भी नहीं थे, क्योंकि उनकी मृत्यु फरवरी 1794 में ही हो चुकी थी। पेशवा सवाई माधवराव की मृत्यु 27 अक्टूबर 1795 को 21 वर्ष की छोटी उम्र में हो गई थी। उनके कोई पुत्र नहीं थे और इस प्रकार रघुनाथ राव के पुत्र बाजीराव द्वितीय मराठा साम्राज्य के अगले पेशवा बने। लेकिन बाजीराव द्वितीय केवल नाम मात्र के एक पेशवा थे। मराठा साम्राज्य की वास्तविक शक्ति नाना फडणवीस और ग्वालियर के शासक दौलतराव सिंधिया के हाथों में थी। 13 मार्च 1800 में नाना फडणवीस की मृत्यु हो गई और अब मराठा साम्राज्य का पूरा नियंत्रण दौलतराव सिंधिया के हाथों में था। उन्होंने धीरे धीरे होलकर सरदारों का प्रभाव पेशवा दरबार पर हटा रहे थे और सिंधिया सरदारों का प्रभाव बढ़ा रहे थे। इससे इंदौर राज्य के शासक यशवंतराव होलकर गुस्सा हो गए और उन्होंने उनकी सेना के साथ पुणे की ओर कूच किया। 25 अक्टूबर 1802 को पुणे में पेशवा बाजीराव द्वितीय और दौलतराव सिंधिया की संयुक्त सेना को यशवंतराव होलकर की इंदौर सेना ने हरा दिया। पेशवा बाजीराव द्वितीय बॉम्बे भाग गए और वहां अंग्रेजों से मदद मांगी। यशवंतराव होलकर ने बाजीराव द्वितीय के भाई अमृतराव को पेशवा बनाया, लेकिन मराठा साम्राज्य का शासन यशवंतराव होलकर के हाथों में ही था। बॉम्बे में बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों के साथ एक संधि की और अंग्रेज बाजीराव द्वितीय को फिर से पेशवा बनने में मदद करने के लिए सहमत हो गए। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने बड़ौदा राज्य के समर्थन के साथ साथ अंग्रेजों से हाथ मिला लिया और यह दूसरे एंग्लो मराठा युद्ध की शुरुआत थी।
ब्रिटिश सेना ने दिल्ली में सिंधिया सेना पर हमला कर दिया। अंग्रेजों की जीत हुई और दिल्ली में मराठा शासन का अंत हो गया। मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, जो उस समय तक मराठों के संरक्षण में था, वो अब अंग्रेजों के संरक्षण में आ गया। मुगल बादशाह के पास अब कोई शक्ति या प्रभाव नहीं था। उनका शासन केवल दिल्ली के भीतर ही था और अब इससे वो भी और छोटा होकर सिर्फ लाल किले की दीवारों के भीतर ही सीमित रह गया। सिंधिया की हार को देखते हुए यशवंतराव होलकर ने अंग्रेजों के खिलाफ नागपुर राज्य के रघुजी भोसले के साथ हाथ मिला लिया। 23 सितंबर 1803 को असाई की लड़ाई में ब्रिटिश सेना ने संयुक्त सिंधिया, होलकर और नागपुर सेना को हरा दिया। 29 नवंबर 1803 को रघुजी भोसले ने एक शांति संधि पर हस्ताक्षर किए और उड़ीसा के क्षेत्रों को अंग्रेजों को सौंप दिया। इसके बाद 30 दिसंबर 1803 को दौलतराव सिंधिया ने भी एक शांति संधि पर हस्ताक्षर किए और आज के हरियाणा, यूपी और एमपी के कुछ हिस्सों को अंग्रेजों को सौंप दिया। अब केवल यशवंतराव होलकर ही बचे थे। वह अंग्रेजों के खिलाफ काफी सफल रहे क्योंकि उन्होंने उनके खिलाफ सफल छापामार युद्ध जारी रखा। 8 अक्टूबर 1804 को यशवंतराव होलकर ने अंग्रेजों पर हमला किया, लेकिन इस बार वह सफल नहीं हुए और 19 अक्टूबर को वह हार गए। यशवंतराव होलकर ने शांति संधि पर हस्ताक्षर किए और आज के राजस्थान के कुछ हिस्सों को अंग्रेजों को सौंप दिया। और इस प्रकार दूसरे एंग्लो मराठा युद्ध खत्म हुआ और इसमें अंग्रेजों की जीत हुई। इसके बाद यशवंतराव होलकर ने सभी भारतीय राजाओं को अंग्रेजों के विरुद्ध एकजुट करने का प्रयास किया, लेकिन वह कोई सफल प्रयास नहीं था। दौलतराव सिंधिया ने अंग्रेजों से लड़ने के लिए अपना मनोबल खो दिया और लड़ने के बजाय अंग्रेजों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखना पसंद किया। मारवाड़ के राजा ने यशवंतराव की मदद के लिए एक सेना भेजी, लेकिन इस सेना को दौलतराव सिंधिया ने रोक लिया और मारवाड़ की सेना की हार हुई। जयपुर और नागपुर के राजाओं ने होलकर का अनुरोध प्राप्त होते ही उन्होंने एक सेना भेजी, लेकिन वो सेना कभी यशवंतराव होलकर के पास पहुंची ही नहीं। अंततः यशवंतराव होलकर भारतीय राजाओं को एकजुट करने में सफल नहीं हो सके, लेकिन अंग्रेज अब भी उनसे डरते थे। इसलिए उन्होंने 24 दिसंबर 1805 को उनके साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए और अंग्रेजों ने होलकर के सभी क्षेत्र उनको वापस कर दिया। यशवंतराव होलकर ने अब अपने बाकी जीवन इंदौर पर शासन किया और 28 अक्टूबर 1811 को उनकी मृत्यु हो गई।
अब इस समय तक महान मराठा साम्राज्य की शक्ति अब पहले की तरह नहीं थी। मराठा सेना को आधुनिक बनाने में कोई प्रयास नहीं किए गए, नई तकनीक नहीं अपनाई गई और मराठा तोपखाना भी पुराना हो चुका था। पिंडारी, जो मराठा सरदारों की सेवा के तहत अनियमित सैनिक थे, अब वो आज़ाद हो गए। वो अब स्वतंत्र रूप से काम करने लगे और ब्रिटिश क्षेत्रों पर घुसपैठ और लूटपाट शुरू कर दिया। उनके हमले इतने विनाशकारी थे कि अंग्रेज बहुत परेशान हो गए कि उनको एक बहुत बड़ी सेना खड़ी करनी पड़ी। पिंडारियों के साथ साथ बची हुई मराठा शक्ति को हराने के लिए ब्रिटिश सेना ने लगभग एक लाख बीस हजार मजबूत सेना खड़ी की। इसके बाद अंग्रेजों ने पेशवा के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। इससे पेशवा बाजीराव द्वितीय गुस्सा होने लगे। उन्होंने गुप्त रूप से एक सेना इकट्ठी की और अन्य मराठा राज्य और पिंडारियों को एकजुट करने का प्रयास किया और यह तीसरे एंग्लो मराठा युद्ध की शुरुआत थी। 5 नवंबर 1817 को खड़की की लड़ाई और बाद में 1 जनवरी 1818 को कोरेगांव की लड़ाई में मराठा सेना की हार हुई। इन दोनों लड़ाइयों में ब्रिटिश सेना जीत गई। पेशवा बाजीराव द्वितीय भाग निकले और अन्य राज्यों से मदद मांगी। ग्वालियर, इंदौर और नागपुर, इन सब ने अंग्रेजों से लड़ने की ताकत नहीं थी। इसलिए 3 जून 1818 को बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और तीसरा एंग्लो मराठा युद्ध अंग्रेजों ने जीत लिया। बाजीराव द्वितीय को वार्षिक पेंशन देने पर सहमति बनी और फिर उन्हें कानपुर के पास बिठूर भेज दिया गया, जहां उन्होंने अपना बाकी जीवन बिताया। उनके सभी क्षेत्र और जागीरों पर अंग्रेजों द्वारा जब्त कर ली गई और यह मराठा साम्राज्य का अंत था। मराठा साम्राज्य, जिसे 1674 में छत्रपति शिवाजी महाराज द्वारा स्थापित किया गया था, आदिलशाही और मुगल सल्तनत को हराया और भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे शक्तिशाली साम्राज्य बना। आगे जाकर फूट, आंतरिक प्रतिद्वंदिता और राजनीति के कारण 1818 में इस साम्राज्य का अंत हो गया। 9 अप्रैल 1819 तक सभी मराठों किलों पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया और फिर लगभग पूरा भारतीय उपमहाद्वीप अंग्रेजों के शासन में आ गया। सभी मराठा राज्य अंग्रेजों की संरक्षण के अधीन एक रियासत बन गए। उन्होंने ब्रिटिश संरक्षण स्वीकार कर लिया और उनकी सेनाएं अब अंग्रेजों के लिए लड़ने लगी।
1857 में पूरे हिंदुस्तान के लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ उठ खड़े हुए। ये हिंदुस्तान के आज़ादी की पहली लड़ाई थी। झांसी राज्य ने भी अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। इसकी रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेज़ों की आधिपत्यता स्वीकार नहीं किया। रानी लक्ष्मीबाई ने मराठा साम्राज्य को पुनः स्थापित करने की घोषणा की और बाजीराव द्वितीय के पुत्र नाना साहेब को पेशवा घोषित कर दिया। रानी लक्ष्मीबाई एक मजबूत शासक साबित हुई और अंग्रेज उनसे डरने लगे। लेकिन जून 1858 में अंग्रेजों से लड़ते हुए उनकी मृत्यु हो गई। नाना साहेब नेपाल भाग गए और यह हिंदुस्तान के आज़ादी की पहली लड़ाई सफल नहीं हुई। अगले 90 वर्षों तक अंग्रेजों ने भारत पर शासन किया और 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ादी मिली।